आपने पढ़ ही लिया होगा कि ये एक Triangle ABC है। इस Triangle ABC में ये एक पॉइंट है N, ये पॉइंट N AC के ऊपर कहीं लिया हुआ है और N से एक लाइन पैरेलल ड्रॉ कर दी जाती है BC के साथ। ये NM is parallel to BC और ये उधर जाके एक ट्राइंगल मतलब एक कट हो जाता है और एक ट्राइंगल पूरा कर दिया जाता है। अब क्वेश्चन वो ये है कि उसने ये ट्रेपीजियम जो बनता है इसका एरिया दे रखा है और वो एरिया पूछ रहा है ऊपर वाले ट्राइंगल का एरिया कितना है। करने के बहुत सारे तरीके हैं और मैंने ब्लॉग पेज पे काफ़ी तरीके दे भी रखे हैं, आप वहाँ देख लेना। लेकिन राइट नाउ सबसे पहले आप ये चीज़ देखो कि ये आपका एक ये एंगल ए है जो ये इस वाले ट्राइंगल को और बड़े वाले ट्राइंगल दोनों को कॉमन हो जाता है। सही होगी बात। दूसरा ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्योंकि MN पैरेलल है BC के, ये एंगल और ये एंगल भी बराबर हो जाते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि by double A similarity rule ये जो आपका ये वाला ट्राइंगल है और जो बड़ा ट्राइंगल है ये आपस में सिमिलर साबित हो जाते हैं। सही होगी बात। ये छोटा और बड़ा ट्राइंगल आपस में सिमिलर है। तो अब इससे क्या होता है कि ये जो रेशो आपकी AN और NC की रेशो चार पाँच दी हुई है, उस वजह से ये मैं MN जो है, ये छोटे वाले ट्राइंगल का जो MN है, ये छोटे वाले ट्राइंगल का जो MN है, आप इसको अगर इसकी लेंथ को आप फोर मानते हैं तो ये BC का लेंथ कितना होगा, ये होगा नौ। ये मैं समझा देता हूँ ये पूरा नौ कैसे है। ये आपका जो AN है छोटे का है, ये NC दूसरा पार्ट है, लेकिन पूरा पार्ट ये चार और पाँच का जोड़ करके नौ ही बनता है। इसका मतलब AN और AC की जो रेशो है वो रेशो चार और नौ ही है। तो इसलिए ये MN और इस BC का जो रेशो है वो चार इस टू नौ होगा। ये बात यहाँ तक क्लियर है आपको। अब, अब आप ये जो इसको मैं x मान लूँ पॉइंट को, अब AX जो है इसकी और ये आप इसको मान लीजिए y, AX और XY की रेशो जो है वो भी चार इस टू नौ ही होगी, चार इस टू पाँच ही होगी। ये पार्ट आपका इसको मान लीजिए आप चार के और ये नीचे वाला पार्ट है ये पाँच के है। ये यहाँ से यहाँ तक पाँच के और यहाँ से यहाँ तक चार के, क्योंकि आप अगर इस ट्राइंगल को भी देख लेंगे तो ये आपको रेशो वहीं से समझ आ जाएगी। ये जो लाइन है ये सभी के पैरेलल ही जा रही है, तो ये फोर है, ये फोर के और ये वाला पार्ट फाइव के हो जाता है।
इसको थोड़ा सा बस ध्यान से समझने की बात है, बाकी तो सारी स्टोरी आपको अब समझ आ ही जाएगी। ओके, अब ये देखें कि ये आपका ये वाला जो MN है वो पैरेलल है BC के, तो ये जो फिगर दी हुई है वो क्या बनती है, ट्रेपीजियम। ट्रेपीजियम का एरिया क्या होता है, half of the total average of the two sides. ये वाली साइड कितनी करी थी हमने, चार, प्लस ये नीचे वाली साइड कितनी है, ये नौ है। Average of the two sides into distance, distance five K है। ये वाला पार्ट ये कितना दिया हुआ है आपको, 130। अब ये नौ और चार, इसको कैलकुलेशन कर लें, नौ और चार तेरह हो गए, तेरह और ये 130 कट के दस हो गए, ये दो उधर गया बीस, तो ये मतलब के आपका चार के बराबर आ जाता है। इसको हम दो मिनट के लिए लिख लेते हैं, डबल चेक कर लेते हैं, पाँच चौके बीस, दस तेरह, ठीक है। ये आपका जो के है वो चार के बराबर आ गया। अब मुझे निकालना क्या है, ये ए एम एन का एरिया निकालना है। ए एम एन का एरिया क्या होगा, हाफ ऑफ बेस, इसकी बेस कितनी है, चार, ये जो हमने चार ही कैलकुलेट करी थी, हाफ ऑफ फोर इंटू इसका हाइट कितना है, फोर के, ये फोर के, इसकी बेस फोर, ये पूरे की बेस नौ थी, और ये फोर के और ये इसकी बेस मिलके ये ट्रायंगल का एरिया बनता है। ये कितना बनेगा जी, दो और चार मिलके दो हो गए, दो और चार के आठ इंटू के, आठ के, के चार है, आठ चौके बत्तीस स्क्वायर यूनिट इसका आंसर ये बनता है। ये इस तरह से क्वेश्चन करना था। करने के तरीके और भी हैं, मैंने ब्लॉग पे दे रखे हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से चेक कर लेना। So this is how you do it. Thank you.